तो चलिए दोस्तों ये बताइए कि इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी। इनकी तो मैंने निकालने सिखा दी बहुत आसान तरीके से दो तीन सेकंड में। इसकी कैसे निकलेगी? ये two thirty six to the power seven fifty six हो गया, कुछ भी ले लीजिए, ठीक है, बड़ी बड़ी डिजिट, इसका कैसे निकलेगा? मेरे को इसका आंसर डायरेक्ट पता है, छः आएगा। क्यों आएगा? उसके पीछे मैं इसकी दो तीन चीज़ें बता देता हूँ। अगर यूनिट बेस, इसे बेस कहते हैं, हाँ सबसे पहली बात ये क्या होता है, ये बेस होता है, ये पावर होता है, ये आपको बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। अगर यूनिट डिजिट जो बेस में है, मतलब इसमें ये यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट ये वाली होती है, अगर बेस में है ज़ीरो वन फाइव और सिक्स, ठीक है, और पावर हो कोई सी भी, तो आपकी जो यूनिट डिजिट है ना वो हमेशा सेम रहने वाली है। तो इसका आंसर इसलिए क्यों आया सिक्स, क्योंकि ये ज़ीरो वन फाइव सिक्स में से एक था, पावर कुछ ही हो इस केस में आपका जो यूनिट डिजिट है वो सेम रहती है, ठीक है। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, सिक्स। मतलब आप सोच रहे होंगे इसके अलग, इसके अलग कौन कौन से नंबर बच गए आपके, दो तीन चार सात आठ और नौ। अगर ये हो बेस में, आप जो यूनिट डिजिट के मतलब बेस में जो यूनिट डिजिट है वो इन सब में से एक हो, तो फिर क्या करना है, फिर आपको जो पावर है ना उसे चार से डिवाइड करना है। और चार से डिवाइड करने के लिए आपको पता है पावर को चार से डिवाइड करना है, और चार से डिवाइड करने के लिए भी आपको क्या करना होता है, लास्ट की दो डिजिट देखनी होती है कि कैसे डिविजिबल है, क्योंकि हमें सिर्फ रिमाइंडर से मतलब है, तो लास्ट की दो डिजिट से कर लेना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, चौंतीस to the power forty one हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे चलो ईजी से लिया है, फोर्टी वन हो गया। अब यहाँ पे रिमाइंडर पता है कितना आएगा चार से डिवाइड करने के बाद, वन, चालीस करोगे एक बच जाएगा। तो अगर रिमाइंडर आपका वन हुआ, ठीक है, तो जेड टू द पावर आपकी वन मानी जाएगी। और यहाँ पे जेड क्या है, यहाँ पे जेड ये इस यूनिट डिजिट कहेंगे जो बेस में नंबर है, ठीक है। तो अगर रिमाइंडर आपका वन हुआ, z to the power one, अगर रिमाइंडर तो आंसर क्या होगा इसका, अगर ये हुआ तो फोर ही हो जाएगा, four to the power one four. अब यहीं पे मैं मान लूँ चौंतीस to the power forty two ले लिया, यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा आपका, रिमाइंडर आएगा दो। अब इसमें क्या हो जाएगा, z to the power two हो जाएगी, फोर की पावर टू मतलब four to the power two sixteen, और इसका रिमाइंडर क्या है सिक्स, तो आंसर इज़ सिक्स. वैसे ही अगर तीन आ गया फोर्टी थ्री तो z to the power three, ठीक है, और जो भी आएगा चार टू द पावर थ्री, ये कितना हो जाता है आपका चौंसठ, तो चार आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। वहीं पे अगर रिमाइंडर चार आ गया तो आपका z to the power four हो गया, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से होगा। एक एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे two thirty seven to the power eight ninety one, ठीक है। एट नाइन्टी वन को आपको कुछ नहीं करना, अब नाइन्टी वन को करना है सर, क्योंकि चार से क्या होता है लास्ट के दो नंबर ही देखने होते हैं, और हमें वैसे भी रिमाइंडर देखना है, तो चार से करोगे तो इसमें रिमाइंडर तीन आएगा, क्योंकि एट्टी एट आता है चार में, तो रिमाइंडर आपका तीन आ जाएगा। और यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या है सेवन, तो seven to the power three कितना हो जाता है थ्री फोर्टी थ्री हो जाता है, और यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या है तीन, तो दिस इज़ योर आंसर, ठीक है। तो <coughs> मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो सहायतामंद और इंटरेस्टिंग लगी हो। तो thank you for watching this video, I will meet you in the next video, till then good bye, take care, see you.